हेलो स्टुडेंट्स, वेलकम बैक आज की इस वीडियो में हम क्लास 11 होन बिल इंग्लिश पोएम बुक के चैप्टर नंबर वन जिसका टाइटल है अब फोटोग्राफ जिसको शर्ली टोल्शन ने लिखा है इसकी स्टेंज़ वाइज हिंदी समरी की स्टेडी करेंगे स्टुडेंट्स, इस पोएम में 19 लाइन से 3 स्टेंज़ हैं फर्स्ट स्टेंज़ में पोएट अपनी मा के फोटोग्राफ को देखती है सेकेंड स्टेंज़ में वो फोटोग्राफ के माध्यम से अपनी मा के चाइलून को रिकॉल करती है और थर्ड इस्टेंजा में अपनी मा की आदू को स्रधांजली देती है So students, अब हम इसके फर्स इस्टेंजा की Line-wise Hindi explanation की study करते है The cardboard shows me how it was Cardboard जो लकड़ी की frame में जड़ा photo होता है Shows me मुझे दिखाता है How it was उस picture को when the two girls cousins went paddling Paddling होता है walking करते हुए जिसमें two cousins होए walking कर रही है Each one holding one of my mother's hand और जिसमें प्रतियक ने मेरी मा के hands हाथ को holding पकड़ रखा है And she the big girl और वह उनमें पड़ी है Some 12 years also 12 years बारे वर्स की हैं लगबद All three stood still to smile Throw their hair Three तीनों stood खड़ियों कर Smile मुस्कुरा रही है Their hair उनके बालों को देखकर At the uncle with the camera जो अनकल केमरे के साथ खड़े वे है A sweet face एक सुन्दर सा चेहरा My mother मेरी मा का That was before I was born और यह photo तब का है तब मेरा जनम भी नहीं हुआ था अर्थात कवित्री कहती है कि यह लकड़ी का जो बना photo frame है इसमें जो photo है यह सुन्दर दिरश्ये मुझे इसमें दिखाता है कि दो कजिन घूम रही है और परतीक ने मेरी मा का एक-एक हाथ पकड़ रखा है मा उन दोनों के बीच में है और यह सबसे बड़ी है और लगबग बारे वर्ष की है मा के अंकल के बाल हवा में उड़ रहे है उन्होंने एक कैमरा ले रखा है उन्हें देखकर यह तीनों बच्चियां मस्ती कर रही है और हस रही है और अब हम सेकेंड इस्टेंजा की लाइन वाइस स्टेड़ी करते है और दासी विच अपियर्स टू है चेंज लेज अपियर्स होता है दिखाई देता है चेंज बदलता लेज मने नहीं है कि जो समुद्र बदलता हुआ दिखाई नहीं देता वोश देयार ट्रीबली ट्रांसियन फीट यह है उनके ट्रीबली बहुत चनिक ट्रांसियन टर इसका मतलब होता है दोनों का बहुत चनिक फीट पैरों को धोता है सम 20, 30 years later लगबद 20, 20, 30, 30 साल लेटर बाद शीट लाफ्ट एट दा स्नेपसोट वे है अरताट मेरी माताजी स्नेपसोट में इस पीक्चर में उसी परकार मुस्कुराती दिखाई दे रही है उनके साथ में बेटी और डोली जोन की कजिनें वे भी उसी परकार हस्ती दिखाई दे रही है ड्रेस आप फोर दा बीच जो बीच में अरताट समंदर के बीच में इंजोई कर रही है दसी होली डे अपनी छुट्टियां मना रही है वोज हर पास्ट लेकिन ये छुट्टियां उनकी पास्ट है माइन इज हार लाफ्टर बोथ वरी बोथ मिन सोता है दोनों वरी बदल गई है लाफ्टर हसी आती है कि अब वे दोनों भी अरताट बेटी और डोली भी बदल चुकी है अब इस फोटो के देखकर मुझे बोथ हसी आती है अर्थार कभी कहती है कि समुद्र अब जो ये परिवर्तन सील दिखाई देता है ये उन भोधी छनिक पदचिनों को इस पिक्चर में दो रहा है और जब कि ये पिक्चर है इसे लगभग 20-30 साल गुजड़ चुके हैं इस फोटो में अभी भी मेरी मा एक छोटी बच्ची है और अपनी छोटी कजिन के साथ में खेलती दिखाई दे रही है लेकिन अब वो समय बीच चुका है अब इससे बस यही सीद होता है कि जो यह होली डे था वो मेरी मा का पाश्च था वो समय पहले की बात है लेकिन यह फोटो आज भी उन्हें देखकर मुझे हसी दिलाता है और अब हम इसके थर्ड स्टेंजा की लाइन वाइज हिंदी स्टेडी की ओर चलते हैं विद दा लेबोर्ड इस ओफ लोज लेबोर्ड इस इस होता है परिशानी लेबोर्ड जो भी उनकी महनत थी परिश्रम था लोज सभी अब खतम हो चुका है वरी आईरोनिक मोकिंग वरी मिन्स होता है चेंज होना आईरोनिक मोकिंग वे वियंग आत्मत जो हसी थी वे भी सब कुछ चेंज हो गई है Now she's been dead nearly as many years She's means mother Dad मर चुकी है nearly as many years अने एक साल पहले As that girl lived और वे लड़की जो जीवित दिखाई देती है And of the circumstance वातवरन और वे सुन्दर वातवरन समुद्र का there is nothing to say at all इस picture में ये सब देखकर कोई नहीं कह सकता It's silence, silences कि ये लड़की जो है ये मर गई है अर्थायत कभी कहती है कि अनेक वर्स पहले मा की मिरत्यू हो चुकी है और जो इस picture में ये आईरोनिक मोकिंग करती हुई ये girls दिखाई दे रही है ये भी past है, ये भी subchange हो चुका है इस picture में जो ये लड़की दिखाई दे रही है जो समद्र का सुन्दर वातवर्ण दिखाई दे रहा है वास्तों में उसे देखकर, उस picture को देखकर कोई भी ये नहीं कह सकता कि ये प्यारी सी बच्ची जो है ये मर चुकी है अर्थात मेरी माता मर चुकी है ये है इस पोएम की लाइन वाइज हिंदी समरी थी बुक अवलेबल ने होने के कारण मैंने आपको कोपी पर नोट करके इस पोएम की स्टेडिक कराने का प्रियाज किया है So I hope you would understand it very well So please like my video and subscribe my APS channel Thanks for watching it